अरे गोली बेटा तुम अभी तक जगी हो, सोई क्यों नहीं? पापा आप मुझे ये बताओ कि आप रोज तो साथ बजे तक घर आ जाते हो, लेकिन आज आप दस बजे घर आए हो, तो आपको घर आने में देरी क्यों हुई? बेटा गोली, मैं आफिस से तो रोज के समय ही निकला था, लेकिन रास्ते में कुछ लोग सड़क पर बैठे थे, तो मुझे लंबे रास्ते से घर आना पड़ा, जिसकी वज़े से मुझे देर हो गई. लेकिन पापा, सड़क पर तो गाड़ियां चलती हैं, तो लोग सड़क पर क्यों बैठे थे, क्या उन लोगों के घर नहीं है? घर तो है, लेकिन वो लोग सरकार से नाराज हैं, और चाहते हैं कि सरकार उनसे बात करें और उनकी परिशानी को सुल जाए. पापा, जब मैं नाराज होती हूँ, तो मैं किसी से भी बात नहीं करती, पर आप कह रही हैं कि वे बात करना चाहते थे सरकार से, ऐसा क्यों? हमारे लिए फैसले लेती हैं जैसे उस्कूल में कितनी फीस जमा होगी खाने का सामान और पेट्रोल जैसी चीजों की कीमत क्या होगी सभी लोग कितना टैक्स भरेंगे वगरा वगरा तो जब कभी भी लोगों को लगता है कि सरकार का कोई फैसला उनको नुक्सान पहुंचा स सकता है तो वे सरकार से बात करने के लिए कभी सडकों पर कभी ऐसी जगह जैसे दिल्ली में जंतर मंतर राश्कपती भवन आदी पर धरना देकर अपनी नाराजगी दिखाते हैं ताकि सरकार उनसे बात करके उनके समस्याओं को दूर करे ठीक है पापा आगे से मैं भी नरा चोटे बच्चों के बड़े सवालों से